जिला चिकित्सालय sitapur के CMS डॉक्टर R.K. Singh रविवार को सीएमएस पद से कार्यमुक्त हो गए। उन्होंने अपना कार्यभार जिला अस्पताल के नेत्र सर्जन डॉक्टर पीके सिंह को ग्रहण करा दिया। अब से जिला चिकित्सालय sitapur में सीएमएस का पदभार डॉक्टर पीके सिंह संभालेंगे। बता दें, स्वास्थ्य विभाग में 62 वर्षों के बाद प्रशासनिक पद पर चिकित्सक अपनी सेवाएं नहीं दे सकते हैं, जिसकी वजह से सीएमएस पद डॉक्टर आर.के. सिंह को छोड़ना पड़ा। फिलहाल वह जिला चिकित्सालय sitapur में नेत्र विभाग को अपनी सेवाएं प्रदान करेंगे। मूल रूप से बनारस के रहने वाले डॉक्टर आर.के. सिंह का सीएमएस पद पर रहते कार्यकाल उपलब्धियों भरा रहा। उन्होंने 3 फरवरी 2022 को sitapur में सीएमएस पद का कार्यभार ग्रहण किया था। कार्यभार ग्रहण करने के बाद उनके कार्यकाल में जिला चिकित्सालय में डायलिसिस सेवा की शुरुआत हो चुकी। उनके प्रयासों से ये सेवा अप्रैल 2022 में शुरू हुई। इससे पहले डायलिसिस के लिए लखनऊ की दौड़ लगानी पड़ती थी। जिला चिकित्सालय में डायलिसिस सेवा शुरू होने के बाद सिर्फ 1 रुपए में मरीजों को डायलिसिस की सुविधा प्राप्त होने लगी। बता दें, किडनी रोगियों को डायलिसिस की जरूरत पड़ती है। निजी क्लिनिक में डायलिसिस कराने पर एक बार में कम से कम 3000 रुपए खर्च हो जाते हैं। जिला अस्पताल sitapur में डायलिसिस के लिए 6 बेड उपलब्ध हैं, जिससे एक साथ 6 मरीजों को डायलिसिस हो जाती है। इसके अलावा उन्होंने कार्यभार ग्रहण करने के बाद फिजिशियन और सर्जन डॉक्टरों की पोस्टिंग कराने में सफलता हासिल की। उन्होंने अपने कार्यकाल में 6 डॉक्टरों की पोस्टिंग कराई, जिससे स्वास्थ्य सेवाएं सुचारू रूप से चलती रहीं। सबसे बड़ी उपलब्धि सीएमएस डॉक्टर आर.के. सिंह के कार्यकाल की यह रही कि जिला चिकित्सालय के नवीन भवन के लिए भूमि उपलब्ध हो गई। sitapur में नए जिला चिकित्सालय भवन की मांग काफी लंबे समय से चली आ रही थी, क्योंकि मौजूदा अस्पताल काफी जर्जर हो चुका है। यह अस्पताल 136 साल से अधिक पुराना बताया जा रहा है। इस अस्पताल में 230 बेड की सुविधा मौजूदा समय में उपलब्ध है। सीएमएस के कार्यकाल में नए जिला अस्पताल के लिए लगभग 13 बीघा जमीन उपलब्ध हो गई है। sitapur में सिविल लाइन मोहल्ले में नजूल भूमि पर स्वास्थ्य विभाग नया जिला अस्पताल बनवाएगा। योगी सरकार ने इसके लिए स्वीकृति भी प्रदान कर दी है। विभाग के मुताबिक नया भवन 6 मंजिल का होगा। इसमें लगभग 400 बेड की सुविधा होगी। जिला चिकित्सालय के सीएमएस रहे डॉक्टर आर.के. सिंह ने eye india को फोन पर बताया कि जिला चिकित्सालय में मरीजों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं मिलने का नतीजा यह रहा कि sitapur का जिला अस्पताल मंडल में प्रथम स्थान पर रहा है। Bureau report, eye India.
खबर आपकी, नजर हमारी, देखते रहिए eye India.